ये है दिल्ली दर्पण।
18 मार्च 1982 की बात है। ये 20 लोग जो कि सभी बीजेपी के कार्यकर्ता थे, कुछ नेता थे, इन्होंने भी पार्लियामेंट के अंदर उस समय इंदिरा गांधी देश की प्राइम मिनिस्टर थी और बलराम जाखड़ उस समय स्पीकर थे लोकसभा के अंदर। इन्होंने भी दर्शक दीर्घा से पर्चे फेंके थे और कूदने की कोशिश की थी और बड़ा हंगामा किया था। इन्हीं मुद्दों को लेकर कि सरकार हमारी सुनती नहीं है, हमारी बात की परवाह नहीं करती है, हमें बोलने का मौका नहीं मिलता है, देश के अंदर इमरजेंसी वाला माहौल बना हुआ है। तो उसकी जो प्लानिंग की थी वो की थी श्री वी के मल्होत्रा, जो कि उस समय बीजेपी के अध्यक्ष थे, और श्री मदनलाल खुराना, जो कि बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी थे। लोग कूदे थे, उनमें से बहुत सारे अभी भी सरकार में हैं, बीजेपी सरकार में हैं, वो बीजेपी की प्लानिंग थी।
नमस्कार, दिल्ली दर्पण टीवी देख रहे हैं आप और मैं हूं Rajender Swami. तेरह दिसंबर को जो कुछ हुआ सबने देखा और इसके साथ साथ एक चर्चाएं चल निकली हैं कि क्या उन छह युवकों को उस तरह से ट्रीट करना चाहिए जिस तरह से आतंकवादियों को किया जा रहा है, यानी क्या ये आतंकवादी घटना है या फिर अपनी आवाज़ सुनाने का उनका एक तरीका। इस पर बहस जारी है, लेकिन इससे मैं पहले बता दूं कि इस तरह की ये कोई पहली घटना नहीं है। शहीद आजम भगत सिंह और बटुकेश्वर ने भी सेंट्रल असेंबली में इसी तरह से पर्चे फेंक करके अपनी आवाज़ को संसद के कानों तक पहुंचाने की कोशिश की थी। पर्चे उन्होंने फेंके थे। उनका भी ये कहना था कि बहरे कानों को सुनाने के लिए उन्होंने ये कार्रवाई की, इस तरह की घटना को उन्होंने अंजाम दिया ताकि उनकी आवाज़ वो सब तक पहुंच सके। और इसी तरह की घटना ये तेरह दिसंबर को फिर हुई, लेकिन ये ऐसी कोई पहली घटना नहीं है। इससे पहले भी कांग्रेस के शासनकाल में भी इस तरह की घटना घट चुकी है और इस घटना को अंजाम देने वाले थे बीजेपी के बड़े-बड़े नेता जो उस समय कार्यकर्ता थे, उनके सिपाही थे। तो उसी घटना के एक गवाह हमारे साथ हैं, राजेश गर्ग, जो उसके चश्मदीद गवाह है, क्योंकि उनमें से कुछ लोग इनके बहुत गहरे दोस्त थे और जेल में भी मिलने गए। तो जैसे ही मुझे इस बात का पता लगा तो मैं इनके यहाँ पहुँचा हूँ और मैं उस घटना की जानकारी के लिए मैं सीधे इनसे बात भी करता हूँ। राजेश जी, क्या हुआ था उस दिन वो घटना? आप कह रहे हैं कि संसद में बाकायदा दर्शक दीर्घा में बैठ करके उन्होंने पर्चे फेंके और इस तरह की घटना की।
सबसे पहले तो दिल्ली दर्पण के सभी दर्शकों को नमस्कार।
जब मैंने अखबारों में पढ़ा, रोज़ टीवी पर देख रहा हूँ कि इस प्रकार की घटना घटी और इनको मुलजिम बनाकर और रिमांड पर लेकर और तरह तरह की बातें की जा रही हैं, तो मुझे एकदम याद आया जब उन्नीस सौ बयासी के अंदर जब मैं कॉलेज में छात्र राजनीति में थे तो हमें मालूम हुआ कि हमारा एक साथी को जेल में है। जब जानकारी मिली तो मुझे डेट लिखी है मेरे पास, 18 मार्च उन्नीस सौ बयासी की बात है। ये 20 लोग जो कि सभी बीजेपी के कार्यकर्ता थे, कुछ नेता थे, इन्होंने भी पार्लियामेंट के अंदर उस समय इंदिरा गांधी देश की प्राइम मिनिस्टर थी और बलराम जाखड़ उस समय स्पीकर थे लोकसभा के अंदर, इन्होंने भी दर्शक दीर्घा से पर्चे फेंके थे और कूदने की कोशिश की थी और बड़ा हंगामा किया था इन्हीं मुद्दों को लेकर कि सरकार हमारी सुनती नहीं है, हमारी बात की परवाह नहीं करती है, हमें बोलने का मौका नहीं मिलता है, देश के अंदर इमरजेंसी वाला माहौल बना हुआ है। तो उसकी जो प्लानिंग की थी वो की थी श्री वी के मल्होत्रा जो कि उस समय बीजेपी के अध्यक्ष थे, और श्री मदनलाल खुराना जो कि बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी थे। क्योंकि मैं छात्र राजनीति के अंदर बहुत सक्रिय था तो मुझे जो मेरा साथी अरेस्ट हुआ था तो लगा कि उससे मुझे मिलकर आना चाहिए। तो जब मैं जेल में पहुंचा तो वहां जाकर सारा किस्सा मालूम हुआ। तिहाड़ जेल की कैंप जेल में इनको रखा गया था। ये 20 लोग थे जिनमें से बहुत सारे लोग इस समय मौजूद हैं। करण सिंह तंवर जो कि लगातार एमएलए रहे, आरपी सिंह जो कि एमएलए रहे, महेंद्र नागपाल जो कि एमएलए रहे, श्यामलाल गर्ग जो कि एमएलए रहे, सुशील कुमार उस समय ज़माने में यूनिवर्सिटी के बड़े नेता हुआ करते थे, बेगराज खटाना त्रिनगर से जो कि निगम का चुनाव लड़े थे, और उनके साथियों को लेकर इस सारी प्लानिंग को वी के मल्होत्रा जी ने और खुराना जी ने प्लान किया था कि आपको पार्लियामेंट में कूदना है और बहादुरी दिखानी है और कुछ भी हो सकता है। तो ये सारे लोग जब वहाँ कूदे और उस प्रकार का हंगामा वहाँ हुआ, उस समय इतना मीडिया नहीं हुआ करता था, केवल दिल्ली दूरदर्शन और छोटे मोटे न्यूज़ चैनल हुआ करते थे, अखबारों में खबर छपी थी, गूगल में भी कहीं आपको मिलेगा नहीं, लेकिन मैं आपको जो जानकारी दे रहा हूँ वो कंक्रीट जानकारी है। लोग कूदे थे, उनमें से बहुत सारे अभी भी सरकार में हैं, बीजेपी सरकार में हैं, वो बीजेपी की प्लानिंग थी। उस समय पार्लियामेंट दोबारा बैठी, दोबारा पार्लियामेंट के अंदर एक प्रपोजल लाया गया कि इन लोगों ने ये जो पार्लियामेंट की जो मीटिंग है उसमें हंगामा किया है तो इनको क्या सज़ा मिलनी चाहिए। तो उस समय की इंदिरा गांधी की सरकार ने कहा कि युवा साथी हैं और इनको हम कुछ सज़ा देकर इनको छोड़ दिया जाए, क्योंकि ये आवाज़ उठा रहे हैं। तो बलराम जाखड़ जी ने इनको एक हफ्ते के लिए तिहाड़ जेल भेजे जाने की सज़ा सुनाई और इनको तिहाड़ जेल भेज दिया गया था।
तो मेरा कहना ये है कि जो ये लड़की नीलम है या ये सागर शर्मा है या जो बाकी छः नाम आ रहे हैं, इनकी जो हिस्ट्री देखी है, इनकी जो पारिवारिक बैकग्राउंड अखबारों के माध्यम से मालूम हो रहा है, तो ये भी आवाज़ उठाने के लिए आए थे। मुझे नहीं लगता कि इनकी कोई आतंकवादी मंशा थी, जैसे आतंकवादी कहा जा रहा है, देशद्रोही कहा जा रहा है, हैं, और ऐसा लगता नहीं। और जब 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 कोई भी सरकार हो, बीजेपी की हो, कांग्रेस की हो, अन्य किसी पार्टी की हो, यदि बेरोजगारी होगी, देश में अराजकता होगी, देश के अंदर और समस्याएं होंगी, तो युवा मजबूर हो जाता है इस कदम को उठाने के लिए। उस समय इनकी भी बहुत पिटाई हुई थी, क्योंकि मैं तो जेल में मिला था तो दिखा रहे थे कि पुलिस ने बहुत मारा और हमारा मुंह बंद कर दिया, हमारे पर्चे छीन लिए। तो मैंने उनसे पूछा भी पर्चे कैसे लेके गए थे आप? तो बोले जी पर्चे हम अपनी पैंट के अंदर, अंडरवियर के अंदर छुपा के ले गए थे और तलाशी में पर्चे पकड़े नहीं गए, हमने वहाँ पूरा वो किया। तो स्वामी जी अपन कह सकते हैं इस सारे मामले को देखते हुए कि यदि ये युवक और एक युवती वास्तव में आवाज़ उठाने के लिए गए थे तो इनके ऊपर जो तरह तरह की धाराएं लगाकर, कानून लगाकर इनकी बहुत ज़्यादा बुराई की जा रही है, वो ना की जाए। वास्तव में सच्ची इंक्वायरी हो, न्यायपूर्ण इंक्वायरी हो। और यदि आवाज़ उठाने की बात है, जिस प्रकार बीजेपी के लोगों को एक हफ्ते के बाद छोड़ दिया गया था और वो सारे के सारे नेता बन गए हैं और आज भी मौजूद हैं, कुछ गुजर गए हैं। सुशील कुमार उस समय यूनिवर्सिटी के सेक्रेटरी हुआ करते, बहुत बड़े नेता थे, वो इस दुनिया में नहीं है। तो इन पर अत्याचार ना हो, ऐसा मेरा कहना है।
देखिए, उसके बाद उस तरह के कानून भी नहीं थे, लेकिन जब जब ऐसी घटना होती है, आपने खुद कहा कि उनके साथ नरमी बरती गई, लेकिन अब जो हम छन के आ रहे हैं सामने, वो तमाम अलग अलग इलाकों से लोग आते थे और एक फेसबुक भगत सिंह को वो फॉलो कर रहे थे और भगत सिंह से वो प्रेरित भी थे और जो कुछ उनके बारे में पता लगा बहुत ही साधारण परिवार से थे। लेकिन जो सरकार ये कह रही है कि जो साधारण सरकार इतने साधारण परिवारों से थे, लेकिन वो बहुत लंबी प्लानिंग उसकी बता रहे हैं, ये आतंकवादी घटना से इसको जोड़कर देखा जा रहा है। लेकिन एक तबका ये भी कह रहा है कि वो शांतिपूर्ण ढंग से उसको उसी तरीके से देख रहे हैं जैसे अगर भगत सिंह ने भी कोई बम फेंका था तो उसकी मंशा किसी को नुकसान पहुंचाने की नहीं थी और और भी जो इस तरह की घटना है, लेकिन अलग डायरेक्शन में जा रही है उसको। तो जो यूपीए एक्ट में उसको बंद किया गया है, यूपीए में जो बंद किया गया,
यूएपी एक्ट में जो बंद किया गया, जिसके अंदर की नब्बे दिन जमानत नहीं होगी।
जमानत के अलावा उसमें फांसी तक की सज़ा है और ज़िंदगी भर वो जेल में रहेंगे अगर उस जिस एक्ट में उनको बंद किया गया। तो ये तो बड़ा खतरनाक स्थिति, क्या ये चिंगारी है?
देखो, सरकार को भी सोचना चाहिए। एक तो जो इंक्वायरी हो वो इम्पार्शल हो, क्योंकि बीजेपी की एक मैं देख रहा हूँ कि वास्तव में बेरोजगारी तो है, पोल्यूशन है, देश के अंदर कोई भी ट्रांसपेरेंसी नहीं है, हर चीज़ में यदि ये पारदर्शिता पारदर्शिता ले आएंगे तो दिक्कत नहीं आएगी।
उनका तो नारा ही था बेरोजगारी और तानाशाही में।
तानाशाही के खिलाफ काम करने की बात को लेकर बीजेपी आई थी, लेकिन इस समय जो हालात नज़र आ रहे हैं वैसे नहीं हैं। मैं कोई बीजेपी या कांग्रेस या किसी आम आदमी पार्टी का कोई कार्यकर्ता नहीं हूँ, मैं तो एक साधारण सा समाज सामाजिक कार्यों में लगा हुआ हूँ। ठीक है, मुझे मौका मिला, मैं एमएलए बना, और एमएलए शिप को भी मैं इसीलिए ठुकरा दिया क्योंकि मैंने देखा कि कोई आम आदमी पार्टी भी दूध की धुली नहीं थी, केजरीवाल भी उसी उसी रंग ढंग के ये सारे लोग हैं, कांग्रेस, बीजेपी।
नहीं, मैं मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि वो जितने भी छः लोग थे वो किसी राजनीतिक पार्टी से नहीं जुड़े थे, किसी संगठन से नहीं जुड़े थे, एक सोशल मीडिया पेज से पेज से वो जुड़े थे भगत सिंह से।
हाँ,
तो आपको लगता है कि कोई अंदर ही अंदर युवाओं की एक बहुत बड़ी फौज इस तरह का गुस्सा पाले बैठी है और उसका ही ये एक तरह से उन्हीं उसी का एक परिणाम इसको माना जाए?
बिल्कुल परिणाम है। आप ये देखो, चाहे पंजाब हो, हरियाणा हो, इवन Delhi, यूपी, जिस प्रकार से युवा बेरोजगार हैं, परेशान हैं। आप उस लड़की की डिग्रियां देखो, उसने सी टेट क्लियर किया हुआ है, नेट क्लियर किया है, थ्रू आउट फर्स्ट क्लास है, एक मध्यम परिवार की लड़की है, लेकिन जब इंटरव्यू होता है उसको निकाल दिया जाता है। हो क्या रहा है इस देश के अंदर, जहां जिसकी सरकार है वो अपने लोगों को नौकरी दे रहा है, मतलब किसी प्रकार की कोई मेरिट नहीं देखी जा रही। यूपीएससी को छोड़ दिया जाए, बाकी जगह जो नौकरियां मिल रही हैं ना, वो उन लोगों को मिल रही है जिनकी आरएसएस में सेटिंग हो, बीजेपी में सेटिंग हो, या कहीं कहीं पैसे का रोल भी है। मुझे कोई हिचक नहीं है बात कहने के अंदर। ये अब नहीं हो रहा, खाली अब नहीं हो रहा, कांग्रेस के टाइम में भी ऐसा हुआ था। कांग्रेस के टाइम में भी कांग्रेस के बड़े नेता तय करते थे यूनिवर्सिटी में किसको नौकरी देनी है, वहाँ किसको नौकरी देनी है, गवर्निंग बॉडी में किसको लेना है। सामाजिक कार्यकर्ता के नाम पर गवर्निंग बॉडी बना दी जाती थी, बाद में डायरेक्शन आती थी नेताओं की, नहीं आपने जो अपॉइंटमेंट करनी है वो इस व्यक्ति की करनी है। और उसी चीज़ से परेशान होकर इन युवकों ने, और ख़ास तौर से मैं इस युवती की जो मैंने पूरी हिस्ट्री देखी है जिसका सी टेट क्लियर हो,
तो सागर भी लखनऊ का जो रहने वाला है, उसके जो आसपास के रिपोर्टर पत्रकार वहाँ पहुँचे हैं, वो खुद हैरात हैरान में है कि क्या इस तरह की घटना कर नहीं सकता। काफ़ी पढ़ा लिखा मेहनती और शरीफ आदमी था, और इसी तरह के तमाम जो लड़के हैं उनके बारे में भी इस तरह की सूचनाएं आ रही हैं।
दरअसल बात क्या, मजबूरी में आदमी करता है, मतलब सरकार मजबूर कर देती है, प्रशासन मजदूर मजबूर कर देता है, पुलिस मजबूर कर देती है। क्योंकि आज की स्थिति ये हो गई है, जो भी पावर में होता है वो सोचता है मैं आजीवन इस पावर में बना रहूं। क्यों नहीं ट्रांसपेरेंसी से काम करते, क्यों नहीं अपने सिस्टम के अंदर ये पारदर्शिता लाते। यदि सिस्टम में पारदर्शिता, जिस दिन व्यवस्था में पारदर्शिता आ जाएगी ना, ये सारा भ्रष्टाचार दूर हो जाएगा। ये आतंकवाद और ये जिस प्रकार से नक्सलाइट मूवमेंट हो रहे हैं, जिस प्रकार से युवाओं के अंदर एक अलग सी भावना जाग रही है, गुस्सा जाग रहा है, बच्चे डिप्रेशन में जा रहे हैं, ये सब दूर हो जाएंगे यदि सरकारें, ये पार्टियां, ये प्रशासन पारदर्शिता से काम करे और जो लोग मेरिट में हैं उनको नौकरी दे, केवल राजनीति ना करें।
अब 2000 चुनाव भी सामने आ रहा है, नहीं लग रहा कि दो धड़ों में बट रहे हैं इस मुद्दे को लेकर के। एक उन युवाओं के पक्ष में है जैसे कि आप बता रहे हैं, और कुछ वो कह रहे हैं कि कोई और भी रास्ता हो सकता था, ये इस ये बिल्कुल उसको आतंकवादी घटना मान रहे हैं। तो ये डिबेट कहाँ तक जाएगी? क्या ये एक बड़ा मुद्दा भी बन सकता है अभी 2024 के चुनाव से पहले?
मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ।
एक वो था ना कुलदीप सेंगर, जिनको 25 साल की सज़ा हुई है अभी परसों और 10 लाख रुपए फाइन हुआ है, उसको बीएसपी ने टिकट दिया दो बार, एमएलए बना। सपा ने टिकट दिया, एमएलए बना। बीजेपी ने सब कुछ जानते हुए जो एफिडेविट चुनाव से पहले दिया जाता उसमें लिखा हुआ है कि ये इस इस पे ये मुकदमे हैं और ये रेप के अंदर शामिल रहा है, आरोप है, हैं, उसके बाद भी टिकट दिया। तो इसका मतलब क्या निकालोगे? जो रेप पीड़िता थी, जो बलात्कार की पीड़िता थी, उसके परिवार पर क्या बीती होगी? वो तो दिलेर लोग थे, हिम्मती लोग थे, जिन्होंने हिम्मत करी और मुकाबला किया गुंडागर्दी का। क्या बीजेपी को नज़र नहीं आता? क्या मोदी जी को नज़र नहीं आता? क्या योगी जी को नज़र नहीं आता? इसी प्रकार कांग्रेस में आप देखिए, करोड़ों रुपए करोड़ों रुपए मिल रहे हैं लोगों के पास। और सबसे बड़ी बात क्या है कि ये नेता सारे जब कोई काम भटकता तो आपस में एक हैं। मैं बताता हूँ, मैं भी गवर्निंग बॉडी में था, माफ़ करना, मुझे गवर्निंग बॉडी में दिल्ली सरकार ने लिया था। और जब मैं वहाँ बात आई अपॉइंटमेंट की तो लिस्ट पहले आ जाती थी कि आपने इनको अपॉइंट करना है। तो मैंने कहा जी जब अपॉइंटमेंट की लिस्ट ही आपने भेज दी तो अखबारों में आपने ऐड क्यों दिया? अखबारों में ऐड देकर हज़ारों लोगों ने अप्लाई किया, उनके इंटरव्यू हो रहे हैं, लेकिन अपॉइंटमेंट उन्हीं की हो रही है जिसकी लिस्ट आई है। जब मैंने इस बात को नहीं माना तो पता है क्या हुआ मेरे साथ? मुझे गवर्निंग बॉडी से बाहर निकाल दिया गया। उस समय के वाइस चांसलर थे दीपक नैयर। उस समय की सरकार ने कहा ये तो बात मानता नहीं है, इसको बाहर करो। अब ये बताइए मुझे, यदि एक बच्चे को मालूम हो जाए कि नौकरी तो उसकी लगनी है तो उसकी मेहनत तो बेकार हो गई, उसका प्रयास, उसकी पढ़ाई। तो ऐसे में लोगों में रोष नहीं होगा तो क्या होगा, गुस्सा नहीं आएगा तो क्या होगा? कुछ बच्चे डिप्रेशन में चले जाते हैं, कुछ लोग लोग हिम्मत कर कर भगत सिंह से सीख कर, क्योंकि स्वतंत्रता के आंदोलन के अंदर भी जहाँ एक तरफ गांधी जी का आंदोलन था, उसी तरफ जो इस प्रकार के लोग थे, भगत सिंह थे, सुखदेव थे, राजगुरु थे, लाला लाजपत राय थे, चंद्रशेखर थे, हैं, इन लोगों को कोई कम योगदान थोड़ा है, लेकिन इनको आतंकवादी कहा गया। वही बात अब यहाँ लागू हो रही है। भाई जब युवा परेशान होगा, उसको नौकरी नहीं मिलेगी, उसे काम नहीं मिलेगा, और सरकार केवल घोषणाएं करती रहेंगी, घोषणाएं में कोई किसी प्रकार की ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी, इम्प्लीमेंट नहीं होगी, तो भाई इस प्रकार के तो हमले होते रहेंगे, इस प्रकार से दर्शक दीर्घा से लोग कूदते रहेंगे।
लेकिन ये भी तो कोई समाधान नहीं है ना इसका। आप गुस्सा वोट जब वोट देने जाएं तब उतारें। ऑप्शन आपने तो बता ही दिया कि कांग्रेस, बीजेपी और आम आदमी पार्टी। ऑप्शन क्या है युवाओं के पास? मतलब खाली बम फेंक दें या सॉरी इस तरह के पर्चे फेंक दें, पर्चे फेंक दें, और और बतेरे तरीके हैं प्रदर्शन के।
पर्चे फेंक दें या धुएं धुएं के कैन फेंक, क्या तरीके हैं आप बताइए, क्या तरीके?
तरीके हैं आज।
अभी अभी किसानों ने आंदोलन किया, सरकार ने लागू कर दिए कुछ नियम, उन्होंने मना किया, नहीं माने, नहीं माने, दो साल तक देश भर की जनता परेशान रही, सारे रास्ते बंद रहे हैं, ये लोग राजनीति करते रहे। जिन चीज़ों को ये ठीक बता रहे थे उन्हीं को वापस ले लिया, क्योंकि चुनाव नज़दीक था। देखो बड़ी सीधी सी बात है, चाहे सरकार किसी की भी हो। अब केजरीवाल साहब ने एक बंगला बना लिया जिसे क्या कहते हैं शीश महल, बावन पचास लाख रुपए करोड़ रुपए लगाकर पत्रकारों की पिटाई कर दी जब वहाँ उसको इनका इंटरव्यू लेने गए। आज मैं मकान के अंदर एक ईंट फालतू लगाता हूँ ना तो एमसीडी तोड़ देती है,
ऑर्गेनाइज क्राइम तो हर क्षेत्र में है, इसमें चाहे आप
हैं तो लेकिन इन नेताओं का कुछ नहीं बिगड़ता, क्योंकि इन नेताओं की सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि ये जुडिशरी को भी प्रेशराइज करते हैं। कैसे करते हैं? जुडिशरी के अंदर मेजोरिटी जो जजेस हैं वो ईमानदार हैं, ट्रांसपेरेंसी से काम करते हैं, लेकिन बहुत सारे जजेस ऐसे हैं जिसकी जो कि सरकार के उसमें लगते हैं, उनकी मर्जी से लगते हैं, उनकी डिस्क्रिप्शन पावर होती है। अच्छा, वो जजेस उनके इशारे पे काम करते हैं, नंबर वन। नंबर टू, हर एक आदमी सोचता है यार साठ साल के बाद मैं क्या करूँगा, तो वो वो जो जितने भी कमीशन, डिफरेंट कमीशंस जो हैं और ये जो आयोग बनते हैं, उसमें अपनी घुसपैठ के चक्कर में इन नेताओं की आवाभगत करते हैं, इनके गलत कामों को में, में सहमति जताते हैं।
क्या करेंगे, वो संभावना देख रहे होते हैं।
जब तक ये चीज़ दूर नहीं होगी, स्वामी जी दिल्ली दर्पण बहुत लोगों की दिलों की आवाज़ है, उनके दिलों में छाया रहता है, उनकी बात को आगे लाता है। मैं आपकी इस मामले में बधाई देता हूँ कि आपने, आपको जैसे ही मालूम हुआ आपने मुझे संपर्क किया और ये मेरा इंटरव्यू कर रहे हैं। लेकिन मैं झूठ नहीं बोलूँगा, सरकार कोई भी हो, डिपार्टमेंट कोई भी हो, चाहे प्रशासन हो चाहे एग्जीक्यूटिव हो, लेकिन इनको पारदर्शिता लाएंगे तो काम बनेगा।
जिन लोगों ने, हाँ, आपके जिन मित्रों ने, बीजेपी के मित्रों ने वो पर्चे फेंके थे संसद में घुस करके, तमाम विधायक भी हैं, वो सरकार में हैं, और लेकिन अब समस्या सेम वही है, उसी शिकायत को लेकर के अब दूसरे लोग पर्चे फेंक रहे हैं तो उनको दूसरी नज़र से देखा जा रहा है।
देखो, यही बीजेपी की सरकार है, उस समय कांग्रेस की इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर थी, या आज नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर हैं। इनको उनसे बात करनी चाहिए, एक ऐसा सिस्टम बनाना चाहिए जिसके अंदर मालूम हो कि कारण क्या है, इसकी जड़ में जाना पड़ेगा। और जड़ में कौन लोग बैठे हैं? ये भ्रष्ट नेता, और कोई नहीं बैठे। मैं आपको एक एग्जाम्पल दूं, आपको बड़ा अजीब लगेगा, बीजेपी से संबंधित है। शांता कुमार देश के बहुत बड़े नेता रहे, हिमाचल के, हिमाचल के मुख्यमंत्री रहे कई बार।
मुख्यमंत्री रहे,
उनका, उनकी किताब है मेरे पास, मैंने पढ़ी है। पता उस किताब में क्या लिखा हुआ है? जब उनको मंत्री बनाया गया, ये गन्ना विकास मंत्रालय उनको दिया गया, तो उनके पास एक दिन एक नेताजी का फ़ोन गया। उन्होंने नाम लिखा हुआ है, नेताजी का नाम था, अब इस दुनिया में नहीं है, श्री प्रमोद महाजन जी, कि शांता कुमार जी वो कुछ सामान आपके पास आया होगा। बोले जी क्या सामान? बोले कुछ पैसे वैसे आए होंगे आपके पास, करोड़ों रुपए। बोला जी लोग लेके आए थे, मैंने तो नहीं लिए।
बोले नहीं, वो कुमार मंगलम जी, ये जी, वो जी, आठ दस नाम उन्होंने बताए, तो पैसे जमा कराओ। बोले मैंने लिए नहीं। बोले जी पैसे नहीं लोगे सरकार कैसे चलेगी, तो आप एक काम करो, आप सुबह आओ अटल जी के यहाँ और पर्चा ले आना। बोले पर्चा? बोले वो वहीं समझ आ जाएगा आप। तो बोले मैं सुबह पहुँचा अटल जी के यहाँ, अटल जी ने मुझे बड़ा सत्कार किया, बोले राजनीति में ये करना पड़ता है, आप पर्चा ले आए हैं? बोले जी पर्चा समझा नहीं। बोले त्याग पत्र। बोला मैंने वहीं त्याग पत्र दिया, अटल जी मुझे बाहर तक छोड़ने आए और मैं वहाँ से सीधा हिमाचल चला गया, क्योंकि बंगला पीडब्ल्यूडी का था, कुछ सामान मेरा बाद में भिजवा दिया गया और मैं अपने घर बैठा हुआ हूँ, समाज सेवा कर रहा हूँ। तो ये क्या है ये मतलब इससे बड़ा एग्जाम्पल क्या होगा कि मीडिया तो नहीं उठाती इन चीज़ों को। उन्होंने अपनी किताब में लिखा है, वो किताब अवेलेबल है, अमेजोन पर भी अवेलेबल है, बाज़ार में अवेलेबल है, और जिसको चाहिए वो उससे मंगवा ले। मैं अपने खर्चे पर मंगाकर पूरे देश में बांटने को तैयार हूँ कि ऐसे आदमी की पूजा होनी चाहिए, और उससे आपने इस्तीफा लेकर बाहर कर दिया। तो जब ऐसे ऐसे किस्से देखने को आएंगे तो साहब जी, स्वामी जी, ये घटनाएं, ये घटनाएं तो बढ़ेंगी, ये घटनाएं तो
समस्या तो बढ़ी रही है फिर तब से तब से लेकर आज तक लगातार बढ़ी रही है। और इस तरह की घटनाएं जब सामने आती हैं, अपनी आवाज़, अपना दर्द इस तरह से जब सामने आता है युवाओं का, कुछ असर पड़ेगा आपको लगता है?
असर अल्टीमेटली तो पड़ेगा, सुधार तो आ रहा है, जैसे जैसे ट्रांसपेरेंसी आ रही है, किसी भी हालात में आ रही हो, किसी की मजबूरी से आ रही हो, लेकिन ट्रांसपेरेंसी जैसे आ रही है, सरकार ट्रांसपेरेंटी को लाने के लिए मजबूर है। अब बताओ, आरटीआई लगाया था, क्या कर दी इन्होंने आरटीआई की हालत?
उसका तो मिसयूज हो रहा है,
नहीं, मिसयूज हो रहा है, मैं उससे सहमत हूँ, लेकिन मिसयूज वहीं हो रहा है जहाँ पर कि गलत काम हो रहे हैं। माफ़ करना, मैं आपकी बात को समझ रहा हूँ और बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ, लेकिन आज जवाब कौन दे रहा है अफसर? नंबर एक। नंबर दो,
तो बढ़ गया है, बल्कि एक डिपार्टमेंट अलग से बना लिया जो इसका आरटीआई का जवाब दे।
लेकिन जवाब नहीं आ रहे ना सर। पहले शैलेश गांधी जैसे सीआईसी थे, आज नहीं जवाब आ रहा है, दो दो साल हो जाते हैं आरटीआई का जवाब नहीं आता, समस्या का।
अच्छा चलिए हम वापस उसी मुद्दे पे आते हैं। आपने कहा था कि जो बीजेपी के नेता थे जिन्होंने पर्चे फेंके, आपकी बात हुई किसी से अभी उन उन, उन सब में से उन्होंने याद किया उस पल?
हाँ हाँ, मेरी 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 बात हुई, मेरी बात, मेरा मेरा मैं बताता हूँ, मेरा एक दोस्त है सुरेंद्र गुप्ता, मेरी उम्र का है, हम पहली दूसरी तीसरी चौथी पाँचवीं क्लास इकट्ठे पढ़े, फिर कॉलेज में आ गए। तो आज मैंने उसका नंबर ट्रेस किया, यार वो तो जेल में वो भी गया था, उससे पूछता हूँ। उसके घर की हालत ये है कि उसके पास खाने का साधन नहीं है, लेकिन वो आरएसएस और इन बीजेपी के नेताओं के चक्कर में अपने आप ज़िंदगी बर्बाद कर दी, लेकिन वो ईमानदार था। लेकिन जो भ्रष्ट थे, चालू थे, चालू शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं, चालाक थे, तिगड़मबाज थे, जो नेताओं की हामी मिलाते थे, वो सारे एमएलए हो गए, कोई एमपी हो गया, और बहुत सारे बेचारे चले गए इस इंतजार में कि वो भी कभी एमएलए, काउंसलर या एमपी बनेंगे। तो जो बाकी लोग देखते हैं कि यार ये क्या हो रहा है, तो मन में पीड़ा तो होती है। आज युवाओं के अंदर 80% युवा युवती डिप्रेशन में हैं, जितना वो पढ़ते हैं उनको उसका फल नहीं मिल पा रहा। स्कूल में जाते हैं वहाँ सिफारिश, कॉलेज में जाते हैं वहाँ सिफारिश। तो इसके लिए कौन दोषी है? इसके लिए सरकार दोषी है, इसके लिए पॉलिटिकल पार्टी दोषी है। हैं? क्यों नहीं आप इस प्रकार का काम करते कि किसी को दिक्कत ही ना हो, सब कुछ पारदर्शी हो। भाई आपका इंटरव्यू हुआ, इतने नंबर आए, एग्जाम में इतने नंबर आए, इंटरव्यू का तो कोई परिभाषा ही नहीं है। एक बच्ची थ्रू आउट टॉपर है, हैं, उसको तो निकाल दिया जाता है नौकरी से, और जो नया नया अभी करके आया, नेट क्लियर करके आया, उसको नौकरी मिल जाती है। क्यों मिल जाती है? क्योंकि वो कहीं ना कहीं जो पार्टी पावर में है उसकी वहाँ घुसपैठ है, उसकी घुस, इसीलिए सारा काम हो रहा है। तो ये तो होगा और आगे भी होगा, आगे भी इस, ये जब ही रुक पाएगा, युवाओं में आक्रोश जब ही रुक पाएगा जब सरकार वास्तव में ईमानदारी से काम करे, केवल बातें ना करे। कहना चाहूँगा एक बात और, मेरे को नहीं तो शांति नहीं मिलेगी। अरविंद केजरीवाल तो जन लोकपाल लेके आए थे ना, ट्रांसपेरेंसी की बात करते थे, कहाँ गया जन लोकपाल? आपको याद है वायदा किया था कि बिजली के बिल आधे करेंगे, आधे नहीं किए। केवल वोट बैंक बनाने के लिए एक लिमिट तक वो काम करते हैं, बाकी जाए भाड़ में। मैं एक सच्ची बात बताता हूँ आपको, तेरह जून 2014 की बात है, केजरीवाल साहब और मैं बैठे थे, घर में बैठ के बात कर रहे थे, चाय पी रहे थे और कोई नहीं था। तो मैंने कहा साहब वो एक बहुत ईमानदार अफसर है, तो उसको परेशान कर रहे हैं, कांग्रेस ने परेशान किया, अब तो आपकी सरकार है, स्पीकर आपका है। बोले नो नो नो, वो तो बहुत ईमानदार है। मैं जी अच्छी बात है। बोला नो नो नो, वो ईमानदार है, वो तो हमारी भी ऐसी कर देगा। मतलब मैं कहा सर ये क्या? बोला no, I believe in politics, I need loyal people, not honest. उसकी सजा वो भुगत रहे हैं और आगे भुगतेंगे।
बिल्कुल, तो सारा मसला यही है कि ये सिस्टम इस तरह का बन चुका है, इसमें बेईमान की तो बल्ले बल्ले है और ईमानदार आफत में है। और यही जो समस्या निकल के आ रही है, जो बेरोज़गारी और तानाशाही जिस मुद्दे को लेकर के ये युवक बताए जा रहे हैं कि इन्होंने ये, ये तरीका अपनाया अपनी आवाज़ उन बहरे कानों तक पहुंचाने के लिए। तो इस चर्चा का निचोड़ यही था कि इस सिस्टम में बेईमान की बल्ले बल्ले है और आफत है तो उस ईमानदार आदमी की, आफत है उस युवा की जो बेरोज़गारी की दंश से गुजर रहा है, परिवार पालने के सामने उनके सामने चुनौती है, कोई सिस्टम ऐसा उनको नज़र नहीं आ रहा जो उन्हें राह दे सके। और यही तरीका था, उनको समझ में आया कि उन बहरे कानों तक पहुंचाने के लिए वो ये तरीका अपनाएं। लेकिन ये तरीका कितना सही है कितना गलत है ये अपनी जगह है। बहस इस बात पर भी चल रही है कि उन्होंने जो कुछ किया, जिस मंशा और जिस मकसद के साथ किया, क्या उनको उस धारा में बंद किया जाना चाहिए जो किसी आतंकवादी को जेल की सलाखों के पीछे पहुंचाती है और उसे फांसी की सज़ा दिलाती है या उसकी सारी ज़िंदगी जेल में कटाती है। Rajender Swami, Delhi Darpan TV.
Latest खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल या फिर लॉग ऑन करें www.delhidarpantv.com। खबरों की कवरेज और विज्ञापनों के लिए संपर्क करें।